अस्सलामुअलैकुम, welcome to cooking with Benazir. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की हमारी recipe है mutton keema cutlet. ये cutlet बनाने में आसान है, एक तो ये और दूसरा 250 ग्राम कीमे में आप काफ़ी सारे cutlets बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अगर आपके घर गेस्ट आने वाले हैं या आप ज़्यादा cutlet बनाकर स्टोर करना चाहते हैं तो उसके लिए ये सबसे परफेक्ट recipe है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुछ चीज़ें रोस्ट कर लेंगे, सेक लेंगे। एक टेबलस्पून भरकर साबुत धनिया यानी कि अक्खा धनिया, एक टीस्पून साबुत ज़ीरा। फ्लेम को मीडियम रखा है हमने। हम अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे इन्हें। दो से तीन मिनट लगेंगे चलाते हुए इन्हें रोस्ट करने में, है ना। तब तक जब तक कि इनमें से एक अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती। दो से तीन मिनट लो फ्लेम करके हमने चलाते हुए इन्हें रोस्ट कर लिया है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। हमें इन्हें ठंडा होने देना है, फिर हम इन्हें दरदरा सा पीस लेंगे। ज़्यादा पाउडर नहीं करेंगे, थोड़ा मोटा मोटा रखेंगे। हमने एक कोल को भी गर्म करने के लिए रखा है। हम कीमा मैरिनेट करेंगे, तब तक कोल भी अच्छी तरह से जलकर तैयार हो जाएगा। मसाला तो हमने तैयार कर लिया है। आइए अब कीमे को मैरिनेट कर लेते हैं। 250 ग्राम कीमा लिया है हमने, जिसे धोकर अच्छी तरह सुखाया है। इसमें हम दो टीस्पून भरकर नींबू का रस डालेंगे, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। ये हमारा homemade है, इसका video भी हमने अपलोड किया है। जो मसाला हमने तैयार किया है, जिसे मोटा मोटा कूटा है, ये मसाला भी डाल देना है। हमने 10 से 12 लहसुन की कलियां, एक छोटी टुकड़ी अदरक और 7 से 8 हरी मिर्चियाँ ले ली हैं। इन सबको हमें चॉप करके डाल देना है। आप चाहें तो पेस्ट बना सकते हैं, लेकिन चॉप करने से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। आप सोच रहे होंगे कि मसाला काफ़ी ज़्यादा है, हमने ज़्यादा मसाला यूज़ किया है, लेकिन क्यों यूज़ किया है हम आपको ये बाद में बताएंगे। थोड़े चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे। आप अगर पसंद नहीं करते या आपको लगता है ज़्यादा तेज़ हो जाएगा तो ना डालें। तकरीबन हमने एक टीस्पून भरकर चिली फ्लेक्स डाल दिया है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। कीमे को जब आप अच्छी तरह से धोएं तो थोड़ी देर छन्नी में रखकर पानी को अच्छी तरह सुखा लें। इसमें पानी ना रखें कीमे में। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद बीच में एक जगह कर लेंगे और एक छोटी कटोरी रख देंगे जिस पर हम कोल रख सकें। जलता हुआ कोल रखने के बाद थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, तकरीबन हाफ टी स्पून, और फिर इसे इस तरह से कवर कर देंगे तुरंत। इस तरह से हम पाँच से सात मिनट रहने देंगे इसी तरह। पाँच से सात मिनट के बाद हम कोल को निकाल लेंगे और फिर इसे कवर करके एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। जितना ज़्यादा करेंगे उतना फ्लेवर अच्छा आएगा। आप दो तीन घंटे भी कर सकते हैं या पूरी रात भी। कीमे को मैरिनेट होते दो घंटे से ज़्यादा हो गए हैं। दो घंटे तक हमने हमारे काफ़ी सारे दूसरे काम कर लिए हैं। हम इसमें एक अंडा तोड़कर डाल देंगे।
हरा धनिया चॉप करके, थोड़ी हरी प्याज बारीक चॉप करके, एक मीडियम साइज़ का प्याज, यहाँ आप हरी प्याज का सफ़ेद हिस्सा भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़े पुदीने के पत्ते भी बारीक कट कर लिए हैं, यूज़ कर रहे हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इन चीज़ों को पहले। हम इसमें ब्रेड डाल देंगे। यहाँ हमने आठ स्लाइसेस लिए हैं ब्रेड की, छोटी वाली ब्रेड की आठ स्लाइसेस लिए हैं। आप अगर बड़ी वाली ब्रेड यूज़ कर रहे हैं तो छः करें। हम ब्रेड के इस तरह से छोटे छोटे पीसेस करके इस पर डाल देंगे। साइड्स हमें निकालनी नहीं है, साइड्स के साथ ही हम छोटे छोटे पीस करके डालेंगे। हम ये ब्रेड की स्लाइसेस पर थोड़ा थोड़ा दूध पोर करेंगे। ये नॉर्मल दूध है, बॉईल किया हुआ, ना ठंडा और ना गर्म, रूम टेम्परेचर पर है। इससे हमारे जो ब्रेड है वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे। हमने यहाँ पर आधा कप दूध ऐड कर दिया है। हमने पहले नमक डाला था कीमे में, हम थोड़ा नमक और डालेंगे। ब्रेड का नमक डाल रहे हैं हम। हमने इसमें काफ़ी सारी हरी मिर्च और मसाले डाले थे। हमने इसीलिए इतने मसाले और मिर्च डाले हैं क्योंकि हम इसमें काफ़ी ब्रेड की स्लाइसेस यूज़ करते हैं, तो ऐसा ना हो कि टेस्ट बिल्कुल ब्लैंड हो जाए, इसीलिए थोड़े थोड़े मसाले और मिर्ची एक्स्ट्रा रखें। पाँच मिनट तक हम इसे इसी तरह सोख होने देंगे दूध में, बाद में इनके cutlet बनाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, ब्रेड अच्छी तरह सॉफ्ट हो गई है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे। अच्छी तरह से हमने मिक्स किया है। हम आपको बताएंगे ये बैटर किस तरह का होना चाहिए। इस तरह का बैटर होना चाहिए जिसकी आसानी से हम cutlet बना सकें। अगर आपको ये नरम लगता है तो आप इसमें एक से दो स्लाइस ब्रेड और डाल सकते हैं, और अगर आपको ये कड़क लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करें। वैसे अगर आप आठ स्लाइस ब्रेड, 250 ग्राम कीमा और आधा कप यूज़ करते हैं दूध का, तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगा। थोड़े से ऑयल से हाथों को ग्रीस कर लें तो आसानी से बगैर चिपके अच्छे cutlet बनकर तैयार हो जाएंगे। शेप आपकी मर्ज़ी है, जैसा आप चाहें शेप दे दें। हम इस तरह के बस नॉर्मल गोल cutlet बनाएंगे। हमने पहले ऑयल को अच्छी तरह गर्म किया और बाद में फ्लेम को लो कर दिया है। हम नहीं चाहते कि ये kabab ऊपर से फ्राई हो जाए और अंदर से कच्चे रह जाएं, इसीलिए ध्यान से पहले तेल को गर्म करें और फिर लो फ्लेम पर पेशेंस के साथ फ्राई करें इन्हें। इस तरह से हमें इन्हें गोल्डन करना है। अलट पलट करते हुए अच्छी तरह से हम इन्हें गोल्डन करके निकाल लेंगे। इन cutlet की सबसे अच्छी खास बात यह है कि ये ऊपर से क्रिस्पी हैं और अंदर से बिल्कुल मलाई की तरह सॉफ्ट।
cutlets को टेस्ट करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी recipe अच्छी लगी होगी। तो ज़रूर से हमारे video को लाइक करके हमें सपोर्ट करें। हमें इस video पर कम से कम दस हज़ार लाइक्स की उम्मीद है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं हमारे अगले video में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।